सोचा कि सुबह ही निकल लिए हो कल।
नहीं वो फिर Vihaan उठा नहीं था अभी उसको उठा के कुछ खिला पिला के फिर ग्यारह बजे तक निकल लेंगे हम बस से चले जाएँगे।
हाँ तो बहादुरगढ़ के नजीक आओ जब बता दियो। और हाँ आगे बस गुड़गांव की बस गुड़गांव की बस मिलेगी वहीं से।
हाँ हाँ जी। हाँ जी।
वो छावला स्टैंड उतरना है।
मतलब बहादुरगढ़ से गुड़गांव की बस ले लूँ वो छावला स्टैंड का मतलब वहाँ उतर जाऊँ बीच में।
उससे पहले हाँ उनको ड्राइवर कंडक्टर को बोल देना कंडक्टर को भाई छावला स्टैंड उतरना है।
ठीक है पापा जी हाँ जी।
और मैं Najafgarh परले किनारे पर आओ मेरे को फ़ोन कर दियो।
ठीक है पापा जी हाँ जी।
मम्मी हाँ मम्मी आ जाएगी मैं तो ड्यूटी में हूँ बेटा।
हाँ जी। ठीक है पापा जी।
ठीक है बेटा ओके।
जी हाँ जी। तो मैं फाइनली अपने ससुराल जा रही हूँ Vihaan को लेके। के ले जाऊँ ज़्यादा बेटर है बैग को क्योंकि निपटा के तो हम निकल रहे हैं अब। भगवान जी का आशीर्वाद लिया है कि मेरी यात्रा सफल करें और जिस मकसद से मैं जा रही हूँ सबको मिलाने सबको एक करने वो सब पूरा हो सबके दिलों में प्यार जागे। तो बहुत मिस करूँगी यहाँ को। अपने ससुराल जा रही हूँ। वही मेरा असली घर है। Vihaan कह रहे हैं कि मम्मी मुझे तो आइसक्रीम खाना है। मैं कह अब तो हमारा खाना पीना आगे उन्हीं घर में होगा। हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? अक्टूबर महीने का भी देखो आधा महीना चला गया, आप जानते ही हो ऑलमोस्ट। तो इस वजह से देखिए मौसम हल्का हल्का ना ठंडा होने लग गया है। देखो बच्चों बच्चों के लिए तो देखिए सुबह शाम की ठंड हो गई है अभी इस टाइम। तो इसीलिए देखो मैंने तो थोड़ा सा Vihaan को भी स्वेटर पहनाना शुरू कर दिया है कि देखो स्वेटर पहनेंगे। और यहाँ हमारे यहाँ आप देख भी सकते हो लोगों ने हाफ बाजू के स्वेटर तो पहनने शुरू कर भी दिए हैं, क्योंकि ठंडा मौसम देखो हो जाता है इस टाइम तक, आप सोच ही सकते हो अक्टूबर नवंबर में तो ठंड हो ही जाती है। तो इसीलिए देखो ठंडा ठंडा मौसम हो चुका है, लोगों ने फुल स्लीव कपड़े पहन रखे हैं पूरी बाजू के। कुछ कुछ लोग जो जैसे ओल्ड एज हो, लोग होते हैं, जो थोड़े बुजुर्ग हो जाते हैं या बच्चे होते हैं, वो हाफ स्लीव के स्वेटर भी इन दिनों पहनना शुरू कर ही देते हैं। तो चलिए जी आज मैं आप लोगों को अपने ससुराल लेकर चलती हूँ और आपको सभी से मिलवाऊँगी मैं, ठीक है जी। और Vihaan से भी मिलवा दूँगी सबको। देखो मेरा दिल ऐसा नहीं है कि आप लोग ये सोचो कि Nidhi कभी भी ऐसा नहीं, मे, मेरी कभी देखिए ऐसी सोच कभी रही नहीं है कि मैं Vihaan को देखो उसके दादा दादी से अलग करूँगी या मिलने नहीं दूँगी या ये कहूँगी कि नहीं आ, मैं आप लोगों से रिश्ता नहीं रखूँगी या आप लोगों से मतलब नहीं रखना मुझे। देखो चाहे मेरा मनमुटाव कुछ भी हो उनके साथ, वो जायज़ है, देखो वो बातें जायज़ है जो भी था, लेकिन फिर भी मैं एक बच्चे से देखो उनका प्यार कैसे दूर कर दूं, आप ही सोचो ना। चलो ठीक है Vihaan को थोड़ा सा उसकी भी कुछ मेमोरीज बन जाएंगी। क्या देखो क्या मांग रहा है, देखो कोई ऐसा तो नहीं है कि मेरा बेटा हमेशा के लिए उनके घर जाके रहने लग रहा है, नहीं ना, ऐसा तो नहीं है। मेरा बेटा मेरे साथ ही है, मेरे साथ ही रहेगा, मेरे साथ ही बड़ा होगा। ठीक है कभी वो लोग आ गए मिल गए है ना जी? तो चलो चलते हैं उनके घर, आप लोगों को Najafgarh से मिलवाती हूँ। अच्छा, जिन लोगों को नहीं पता उन लोगों को बता देती हूँ कि जो Najafgarh मेरा जो ससुराल है वो Najafgarh में है। Najafgarh में मेरी शादी हुई थी। जिनको नहीं पता Najafgarh कहाँ है तो मैं बता देती हूँ, ये दिल्ली में लगता है, दिल्ली के आउटर में लगता है, मतलब कह सकते हो कहीं ना कहीं आप ये दिल्ली में ही है, क्योंकि अब तो देखो Najafgarh से भी मेट्रो चलती है इतनी। तो मतलब मेरा जो ससुराल था वो दिल्ली में था, तो मेरे को भी ऐसा लगता था, देखो दिल्ली की लाइफ अलग होती है, आपको पता ही है, मेट्रो में जाना आना मतलब पूरा अलग ही, मतलब हाँ, हाँ, दिल्ली वाले ना जैसे सब अपने आप को जब दिल्ली के समझने लग जाते हैं ना तो फिर ऐसे वो थोड़ा सा होता ही है ना, थोड़ा सा वो वो इस तरीके से सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स कि हाँ हम दिल्ली वाले हैं, तो वो चीज़ होती ही है। तो देखो ये चीज़ थी कि देखो मेरे को भी बहुत वो था कि चलो मैं भी बहुत खुश थी जब मेरी शादी हो रही थी कि मेरी शादी दिल्ली में हो रही है, मतलब एनसीआर में हो रही है, जैसे नोएडा एनसीआर में आता है ना, नोएडा आता है, दिल्ली आता है, गुड़गांव आता है, तो इस तरीके से जैसे कोई बड़ी मतलब अच्छी जगह हो रही है मेरी शादी कि दिल्ली मतलब अच्छी जगह हो रही है जहाँ पे कंपनियाँ होती हैं, आप नौकरी कर सकते हो, अच्छी अच्छी कॉरपोरेट नौकरियाँ हो सकती हैं। तो मुझे भी काफ़ी चाव था, मेरे को था, लेकिन देखो किस्मत में जो होता है ना वो होके ही रहता है। बस अगर मेरे हस्बैंड की डेथ ना हुई होती तो अगले 25-30 साल अपनी ज़िंदगी के मैं दिल्ली में ही गुजार देती, दिल्ली में ही मेरी <laughs> ज़िंदगी निकल जाती और मेरे बच्चे दिल्ली के ही स्कूलों में पढ़ता, Vihaan भी। बट ऐसा कभी अब हो नहीं पाएगा क्योंकि मेर, मेरा तो अब देखो एकदम कहते नहीं साथ छूट गया दिल्ली से बिल्कुल ही। हाँ कभी कभार आना जाना ज़रूर दिल्ली होता रहता है। अभी अभी आप लोगों को पता भी है, अभी भी कुछ टाइम पहले मैं 20-25 दिन पहले दिल्ली आई थी जब मेरे भाई से मिलने के लिए, क्योंकि मेरे भाई का आप लोगों को पता ही है, बड़े भाई का एक्सीडेंट हो रखा है, तो वो भी दिल्ली में ही एडमिट है, तो इस वजह से तो जी इसीलिए दिल्ली में पहले भी आई थी, अब आपको मालूम ही है। तो मेरा अभी देखो, अब मैं फिर आज देखो इस तरीके से दिल्ली के लिए चलो सफ़र हमारा शुरू हो गया है। और आज देख लीजिए अब आप लोग जल्दी जल्दी इतने सारे काम करवाने, एक तरफ देखो वो वॉलपेपर वाले भैया को भी आना है, तो देखो वो पता नहीं किस टाइम तक आएंगे भैया, और आना तो है देखो, लेकिन वही है ना कि मेरा होना भी तो ज़रूरी है ना घर पर। तो देखती हूँ, बात करती हूँ उनसे फ़ोन पे, उनके साथ डेट फिक्स करती हूँ कि किस दिन मैं मतलब हिसार में होऊंगी और उस दिन वो फिर आके मेरा घर में वॉलपेपर लगवा जाएंगे, वो वॉलपेपर का काम। तो यहाँ पे Vihaan को लग गई थी प्यास और मुझे पता नहीं मैंने ठीक किया नहीं किया Vihaan को ये पूरी बाजू का स्वेटर पहना के, बट ये इतना मोटा नहीं है जितना आपको वीडियो में दिख रहा है, पतला सा है, मतलब ये टी शर्ट टाइप का स्वेटर है, मतलब दिख ये स्वेटर की तरह रहा है बट एक्चुअल में ये टी शर्ट ही है। मतलब वो वुलन की तरह कहीं आपने देखी होंगी ना, जो कपड़े ऐसे होते हैं जो दिखते हैं स्वेटर की तरह दिखते हैं बट वो होती टी शर्ट है। तो ये वो वाली स्वे मतलब टी शर्ट टाइप स्वेटर है जो दिख रही है, बट ये वैसी फुल स्लीव की टी शर्ट ही है। तो आप ये मत कहिएगा कि हाँ आपने बच्चे को इतने मोटे मोटे कपड़े पहना दिए अक्टूबर के महीने में, वो भी, तो ऐसा नहीं है। देखिए।
ये बच्चे को जो मैंने पहनाई है ना, ये बहुत ही मतलब पतला सा ही है, ज़्यादा वो नहीं है। देखो अभी जो शाम की जो ठंड होती है ना, ये आती सर्दी है देखिए, और बच्चे को ना आती सर्दी और जाती सर्दी से बचा के रखना बहुत ज़रूरी होता है, इसीलिए मैंने पहना दी। और यहाँ पे देखो ना बहुतों ने पहन रखे हैं यार, दिल्ली में भी बहुत लोगों ने पहन रखे हैं स्वेटर स्वेटर, तो ये देखो ना इस टाइम भी, वो भी अक्टूबर के महीने में। तो वो इसका, इससे समझ में आता है कि देखिए लोग अब पहले जैसे नहीं रहे, लोग अब ये सोचते हैं, यहाँ मैंने पैसे दिए देखो बच्चे के लिए दुआ मांग, मांगने के लिए कि बच्चे की लंबी उम्र के लिए। तो मुझे एक बात जो समझ में आई कि देखो लोग अब पहले से कॉन्शियस हो गए हैं, उनको पता है कि देखो अब ना आती सर्दी सबसे ज़्यादा बीमार करती है हम लोगों को, इसी ठंड, इसी यही वाली ठंड हमें पकड़ती है। और वैसे भी अभी ना न्यूज़ भी आई थी कि शिमला में कहीं बर्फ़ पड़ी है, तो एक ही दम से अभी दो तीन दिन पहले तक भी इतनी ठंड नहीं थी, बट एक ही दम से ना पता नहीं कहाँ एकदम से बर्फ़ पड़ी है, जिसकी वजह से क्या हुआ कि हमारे इधर तो बहुत ही ज़्यादा ठंड हो गई है और इतनी ज़्यादा ठंड हो गई है, देखो आप पीछे आप देख सकते हो, मैं आपको यहाँ विंडो से भी दिखा रही थी, तो यहाँ इतनी ज़्यादा देखिए ठंड हो गई है कि ओस और धुंध पड़ने लग गई है हल्की हल्की सी, और ठंड भी बहुत ज़्यादा है। तो उस हिसाब से तो देखो मैंने सही है कपड़े ना थोड़े बहुत अब पहनने पड़ेंगे अब, क्योंकि बस ये अक्टूबर का मिड लग चुका है, तो सर्दियों की शुरुआत है ये। तो मैंने तो खैर नहीं पहना इस टाइम, क्योंकि मैंने बस ये पूरी बाजू की इसीलिए सूट पहन लिया था। और ये देख लीजिए जी, ये होती है एक औरत की कहानी, ससुराल में पहुंचने से पहले ही सिर ढक लिया। होता है ना, आप लोग भी करते हो ना ऐसा ही कि जब भी आप मायके जाते हो, जब मायके पहुंचने वाले होते हो तो सबसे पहले आपका, नहीं मायके पहुंचने वाले नहीं, जब आप बस में बैठते हो तो, तो चलो भैया दुपट्टा हटा लो, मायके जा रहे हो। और जब ससुराल की तरफ जाते हो तो देखो ससुराल पहुंचने से पहले ही आपके सिर पर ऑटोमेटिकली ये दुपट्टा तो आ ही जाता है। तो यहाँ से मैंने थोड़ा सा रिचार्ज करवाया। लो जी लो जी, Vihaan के दादाजी से भी आप लोग मिल लीजिए। फेस मैं थोड़ा सा लिया नहीं मैंने, देखो फेस की फ़ोटो मैंने ली नहीं, बट आपको हाइट वाइट से अंदाज़ा हो जाएगा कि ये Vihaan के दादा ही हैं, क्योंकि Vihaan के दादा लंबे हैं, Vihaan भी लंबा है, Vihaan के पापा भी लंबे थे, सनी भी लंबे थे, तो हाइट से अंदाज़ा लगा सकते हो। तो यहाँ पे देखो ये लेने आए थे हमें, Vihaan को और मुझे, ई रिक्शा कर रहे थे, यहाँ पे प्राइस पूछ रहे थे कि कितने रुपए में चलेंगे घर तक। तो यहाँ पे पैसों की बात चल रही थी और दे लो जी मैंने भी सिर ढक लिया था, मैंने नमस्ते करी थी, पैर छुए थे। और उसके बाद चलिए जी अब हमारा चलने का समय आ गया है अपने घर, अपना घर। मेरा घर तो खैर वो नहीं है, मेरा घर तो मैं नहीं कहूँगी, मेरा घर तो नहीं है, लेकिन चलो मिलने आई हूँ तो बस घर कह सकती हूँ मैं, है ना, ससुराल का घर, मेरा घर नहीं कहूँगी, वो मेरा घर नहीं है, बट हाँ Vihaan मिलने के लिए जा रही हूँ। तो देखो हर घर में आप जाते हो मिलने के लिए तो वो घर आपका तो नहीं हो जाता ना, तो बस कहते नहीं है पति के साथ ही ससुराल का घर भी, ससुराल भी ख़त्म सा ही हो जाता है एक औरत के लिए, तो बस वही बात है। लेकिन मैं किसी को बस ये ठीक है मैं पहले एक टाइम पे मुझे लगता था वो घर मेरा है, ये ससुराल का घर, लेकिन अब मुझे वो नहीं लगता कि ये घर मेरा है। मुझे ये लगता है कि जिस घर में मैं रह रही हूँ अभी हिसार वाला घर, बस वही मेरा है, छोटा सा है लेकिन वो मेरा है। बट चलो कोई बात नहीं, देखो अगर फिर भी देखो बात ये है ना कि देखो बच्चे की खातिर कभी कभार देखो छः छः महीने में साल में मिलवा के आने में कोई बुराई नहीं है कि मैं Vihaan को लेके मिलवा के चली गई Vihaan से के दादा दादी से, या Vihaan के दादा दादी आ गए Vihaan से मिलने के लिए, तो इसमें देखिए कोई बुराई वाली बात नहीं है, है ना जी। इसमें तो क्या है, देखिए मैं मिलने जाना कोई गलत बात नहीं होती है, इसमें कोई वो बात नहीं है। और फिर आप लोग मेरे को ना ऐसा तो नहीं है ना, आप लोग खुद ही ये चीज़ सोचिए, मैं आप लोगों को भी पता है, देखो मेरा बच्चे का एडमिशन हिसार में हो रखा है, हिसार के स्कूल में बेटा पढ़ता है मेरा, तो ऐसा तो आप लोग भी खुद से समझ ही सकते हो कि ऐसा तो नहीं है ना कि मैं हमेशा के लिए चली जाऊंगी ससुराल में या वहीं रहने लग जाऊंगी, तो ऐसा तो नहीं हो सकता, मेरे बच्चे का स्कूल थोड़ी ख़राब कर सकती हूँ मैं। तो इसीलिए देखिए रहना तो हमें हिसार में ही है, बस एक दिन दो दिन मिल गए, मिलवा दिया बच्चे को, छुट्टी होती है Vihaan की, तो बस यही होता है, है ना। और तो क्या है, कभी वो आ गए जब उनकी छुट्टी हो, और तो कोई बात नहीं होती। तो ये देख लीजिए पतली पतली गली गलियाँ, ये होती है Najafgarh की गलियाँ, पतली पतली सी गलियाँ होती हैं, इस तरीके से बनी हुई होती हैं। यहाँ पर अभी पाइपलाइनिंग नहीं बिछी है, यहाँ कई जगह बिछ गई हो तो अलग बात है। सीवेज सिस्टम यहाँ भी नहीं है, यहाँ पे ना वो सिस्टम है जो मतलब वो सिस्टम नहीं होता, मेरे यहाँ पे भी नहीं है हिसार में, मेरे वाले घर की तरफ भी नहीं है सीवेज सिस्टम। यहाँ पे होता है वो दूसरा सिस्टम होता है, मतलब वो क्या बोलते हैं उनको यार, वो मैं बस बता नहीं पा रही हूँ वर्डिंग में, मुझे पता नहीं, समझ नहीं आ रहा उसको क्या बोलते हैं। बस उनमें ना क्या होता है, जैसे सीवेज सिस्टम की जगह ना जैसे साइड में क्या होता है, गड्ढा सिस्टम होता है कि जब वो आपका गड्ढा पूरा भर जाता है ना तो एक ट्रैक ट्रक आता है और वो उसको पूरा ना क्लीन कर देता है इस तरीके से, मतलब अलग होता है वो सिस्टम थोड़ा सा, मतलब इसके बाद पाइपलाइनिंग सिस्टम तो देखिए बेस्ट होता है, वही सब वही सबसे डेवलप सिटी की निशानी होता है। बट चलो ये गलियाँ देखो, एक टाइम था इन गलियों से गुजरा करते थे, इन गलियों से निकला करते थे। ढाई साल की मेरी शादी और ये गलियाँ भी छूट गई, ये जगह भी छूट गई, सब छूट गया। इसके बाद जब एकदम से गलियाँ दिखती हैं तो देखिए पुरानी यादें तो ताज़ा होती ही हैं। आज हस्बैंड ज़िंदा होते तो मैं आज इन्हीं गलियों से गुजरा करती, इसी घर में रहती, बट आज हस्बैंड नहीं है इस दुनिया में तो मैं भी अपनी, मेरी भी अलग दुनिया है हिसार में जहाँ मैं रहती हूँ। तो लेकिन देखो फिर भी मैं मिलवा रही हूँ, देखो फिर भी मैं एफर्ट्स कर रही हूँ कि चलो कोई बात नहीं, Vihaan के दादा को दादी को Vihaan से मिलवाना ज़रूरी है, मिलवा देती हूँ। इसमें कल को मेरा बच्चा भी मुझे नहीं कहेगा ऐसे कि मम्मी आपने कोशिश नहीं किया, मिलवाया नहीं, वो भी मुझे समझेगा कि नहीं मेरी मम्मी सही थी, मेरी मम्मी अच्छी थी, तभी मेरी मम्मी ने हमेशा कभी भी ना मेरे को दूर नहीं किया, कभी भी मैंने बच्चे को बीच में ऐसे नहीं मोहरा नहीं बनाया, कभी भी उसको इस ऐसे यूज़ नहीं किया मेरे बच्चे को कि हाँ भाई मोहरा बना के ऐसे यूज़ करूँगी कि हाँ भाई मैं नहीं बात करवाती इसकी इस दादा दादी से, अपने अपने पास रखूँगी या इसका ब्रेन वॉश करूँगी बच्चे का, तो ऐसा मैंने कभी करने की कोशिश नहीं करी Vihaan की।
क्योंकि बच्चे का दिमाग में यार कोमल दिमाग होता है, उसमें हम अपने, ठीक है, जो बड़ों के झगड़े होते हैं उसमें बच्चों को वैसे भी बीच में लाना ज़रूरी नहीं होता, उनको क्यों बीच में पीसना है, उनको मैं क्यों बोलूँ, बच्चे को क्यों सिखाऊँ, मैं Vihaan को कभी कुछ नहीं सिखाती। बस हाँ, मैं सामने वालों से भी यही उम्मीद रखूँगी कल को कि वो भी मेरे बच्चे को उल्टी सीधी ना पढ़ाएँ, जैसे मैं Vihaan को नहीं उल्टी सीधी पढ़ाती कि किसी के मन मन में, बच्चे के मन में कोई वैर भाव नहीं रखती, किसी के लिए कुछ नहीं रखती, तो कल को मेरे बच्चे के मन में भी कुछ ना इस तरीके की चीज़ें भरी जाएं। क्योंकि देखो पति को सिखाया जा सकता है, बट कहते नहीं है कि आप अपने बेटे को सिखा सकते हो बट दूसरे के बेटे को नहीं सिखा सकते हो। तो बस देखो उनका हक था सन्नी पे, तो सन्नी पे सिखा सकते थे कहीं ना कहीं कि हाँ भाई तेरी बहू ऐसी है, तेरी बहू ऐसी है, बट मेरे बच्चे को नहीं सिखा सकते कि तेरी माँ ऐसी है, तेरी माँ वैसी है, क्योंकि ये हक मैंने किसी को नहीं दिया है मेरे बच्चे के लिए, है ना। कोई माँ नहीं दे सकती वो हक अपने बच्चे को अपनी अगेंस्ट करने का। हाँ, एक बच्चे पे हक होता है एक माँ का, तो वो अपने बच्चे को सिखा सकती है, बट आप किसी और के बच्चे को नहीं सिखा सकते हो। तो लेकिन चलो कोई बात नहीं, बस भगवान से बस यही प्रार्थना करती हूँ कि सब खुश रहें। मेरे दिल में तो देखिए किसी के लिए कुछ भी नहीं है, नफ़रत नहीं है, बस मैं तो ये सोचती हूँ कि हर कोई खुश रहे, सब हंसी प्रेम से खुशी खुशी रहे। तो चलिए जी, मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से सबसे मिलवाऊंगी भी, फेस टू फेस मिलवाती हूँ सब लोगों से, आपको भी अच्छा लगेगा मिल के, वरना आप कहोगे कि Nidhi आपने मिलवाया नहीं है। बाकी मैं तो सबकी रिस्पेक्ट करती हूँ, इज्जत करती हूँ दिल से। मैं कभी किसी के मन, मेरे मन में वो चीज़ नहीं रहती कि उसने ये किया था, उसने वो किया था। मैं तो पुरानी बातों को भूल के आगे बढ़ने वालों में से हूँ। मैं हमेशा ये सोचती हूँ कि आगे बढ़ो ज़िंदगी में, पुरानी बातें जो हो गया सो हो गया, उसे भूल जाओ और आगे की तरफ सोचो, ज़िंदगी में अच्छा सोचो कि ज़िंदगी अच्छी कैसे हो सकती है। तो बस भगवान से प्रार्थना करती हूँ कि भगवान जी मेरे ससुराल वालों को सारी खुशियाँ दें, उनको हमेशा खुश रखें, उनकी ज़िंदगी में भी खुशियाँ लेकर आए। तो यहाँ पे देखिए जी, चलो जी अब Vihaan को Vihaan की दादी से भी मिलवाने का समय आ गया है मेरा, तो मिलवा देती हूँ और आप लोगों से फिर नेक्स्ट वीडियो रात को मिलती हूँ। Bye bye, take care.